नमस्कार पहुराशिका बजाज आप देख रही है जीन भारत किसको थाना छेत्र के नारी नावडी गाउ के तीन ग्रामिनों से कोविड नाइटीन के नाम पर 23,610 रुपे की ठगी का मामला सामने आया है ग्रामिनों ने इस मामले को लेकर किसको थाना के पुलिस के पास शिकायत दर्च कराने की बात कही है बताया जा रहा है कि किसको थाना छेत्र के नारी नावडी गाउ के रहने वाले अन्वर अनसारी से 7,000, समी उल्ला अनसारी से 10,600 और उमेश यादव से 6,010 की ठगी की गई है ठगी का शिकार हुए ग्रामिनों का कहना है कि उन्हें मोबाईल पर फोन आया था जिसमें फोन करने वाले ने कहा कि वस्तादर अस्पताल से बोल रहा है क्या उन्होंने COVID-19 का दूसरा डोस ले लिया है ग्रामिनों ने कहा कि फोन करने वाले ने कहा कि आपके मोबाईल पर OTP जा रही है उससे आप बताईए जैसे ही ग्रामिनों ने OTP बताया वैसे ही उनकी खाते उपरोपत राशी कट गए इसके बार ग्रामिन परिशान हो गए तीनों ग्रामिन से दर अस्पताल लहोडगा पहुचे जहां उन्हें ये पता करने की कोशिश की उन्हें अस्पताल से फोन किया गया था और क्या COVID-19 के नाम पर कोई पैसा लिया जा रहा है जब उन्हें पता चला कि इस दर गार की कोई फोन नहीं की गई तब ग्रामिनों को समझ में आ गया कि वह साइबर क्राइम शिकार बन चुके हैं ग्रामिनों ने किसको थाना में फर्याद लगाने की बात गही है क्या हुआ पूरा मामला पर दितम सुरू से लिटाइबर कल बीते कल साम में एक कॉल आया जो बताया गया कि संजय आदो नाम बताया और उसमें पूछा गिया हमसे कि COVID-19 का आप दूसरा डोज लिये हैं या नहीं लिये हैं तो हम बोले कि ले लिये हैं तो उन्होंने बताया कि दूसरा डोज ले लिये हैं तो आप एक और टोफी जा रहा है उसे और टोफी को हमको बताइए आपका फाइनल रजिस्टर में आपका नाम अंकीत कर दिया जाएगा उसके बाद कोई भी आप COVID-19 का टीका नहीं लिजिए गा उसके बाद जब अपना एकाउंट हम चेक कर हम तो ले लिए हैं ले लिए हैं बोले और उसके बाद बोला कि कोई मैसे जा रहा है वो टोफी लंबर बताइएगा हमने लंबर बता दिया और मेरे अकाउंट से पैसे कड़ी है इतना पैसाथ हजार रुपई है और मेरा दूसरा वेक्ति है उसका 11,000 रुपे कड़ा है एक अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले